शेयर्स खरीद लो, बॉन्ड्स खरीद लो, गोल्ड्स खरीद लो, हजारों ऐसे इंस्ट्रूमेंट्स हैं जिनसे आप अपनी सेविंग को बढ़ा सकते हैं। अगर आपको लगता है तीन महीने का समय खर्च करके एक मोबाइल लेता हूं मेरे लिए सस्ता है, तो आपकी चॉइस है। मैं एक इंटरनेशनल ट्रिप पर जाता हूं और डेढ़ लाख रुपए में मेरी इंटरनेशनल ट्रिप होती है। एक ऐसा फार्मूला देने वाला हूं, वो फार्मूला आपकी लाइफ को चेंज कर देगा। दोस्तों नमस्कार। आप में से हर व्यक्ति इस बात को जरूर मानेगा कि हर व्यक्ति अपने जीवन में अपार पैसा कमाना चाहता है, अमीर बनना चाहता है, अपने सपनों को साकार करना चाहता है और चाहता है कि एक ऐसा समय आ जाए जब वो अपना फाइनेंशियल गोल अचीव कर ले, मतलब पैसा कमाने के लिए उसको काम ना करना पड़े। लेकिन हर व्यक्ति की जो इनकम होती है वो बिल्कुल डिफरेंट होती है। कई बार तो आपने ये भी नोटिस किया होगा कि एक ही कंपनी में काम करने वाले दो लोग जो एक ही सैलरी ले रहे हैं, एक जैसी सैलरी ले रहे हैं, उसके बावजूद भी उनमें से एक व्यक्ति हमेशा खुशहाल रहता है और आने वाले समय में धीरे धीरे करके वो बहुत तरक्की कर जाता है। वहीं दूसरी ओर सेम सैलरी लेने वाला एक व्यक्ति हमेशा पैसे के लिए परेशान रहता है, या तो वो कभी आपसे उधार मांगता रहता है या कभी कंपनी से एडवांस मांगता है और कहीं ना कहीं उसके ऊपर कोई ना कोई कर्जा जरूर चल रहा होता है और आने वाले समय में वो पैसे को लेकर बहुत परेशान रहता है। इसके पीछे का कारण पता है? इसके पीछे का कारण है फाइनेंशियल गोल, कि आप किस तरह से अपने फाइनेंशियल गोल डिसाइड करते हैं और कैसे फाइनेंशियल गोल्स को अचीव करने के लिए financial planing करते हैं। लेकिन financial planing का मतलब कहते ही ना, कई बार लोगों के मन में आता है कि financial planing का मतलब तो बहुत बड़ा सेटअप हो गया, लेकिन financial planing का मतलब है आपका personal finance. अगर आप personal finance को ठीक से समझ लेना तो भी आप अपने बिजनेस में, अपने प्रोफेशन में, अपनी जॉब में रहते हुए भी अच्छे से अपना फाइनेंशियल प्लान बना सकते हैं। इसीलिए ज़रूरत है हर व्यक्ति को यह बात समझने की, क्योंकि personal finance यदि आपने समझ लिया तो आपकी तरक्की निश्चित है, वरना आजीवन आप पैसे की तलाश में, समृद्धि की तलाश में, कुछ चाहत की तलाश में भटकते रहेंगे। इसीलिए आज जिस विषय पर मैं बात करने वाला हूं ना, वो है कि कैसे आप अपना personal finance मैनेज करें। अब personal finance को समझने के लिए ना बहुत सारी बातें हमें ध्यान से समझनी होगी। सबसे पहले financial decision and financial stability हम कैसे हासिल करें, इस बात को समझना बहुत ज़रूरी है। जैसे ही फाइनेंसिंग की बात करते हैं ना, तो लोगों के मन में एक ही चीज़ आती है, अरे हमारी इनकम कितनी है तो हमें पता ही है, खर्चा कितना करना है तो पता ही है। कई बार हम सेविंग कर पाते हैं, कई बार सेविंग नहीं होती, और जब सेविंग नहीं होती तो हम किसी से उधार मांगकर उन चीज़ों को पूरा करते हैं और इनकम आने पर उसको चुका देते हैं। Personal finance ये नहीं है दोस्तों। Personal finance के पांच फैक्टर होते हैं। अगर इन पांच फैक्टर्स को आपने अच्छे से समझ लिया और उन पर ठीक से काम किया तो आपके पास इनकम कम होने के बावजूद भी पैसे की तंगी कभी नहीं आएगी। तो चलिए बात करते हैं कि क्या है वो पांच सेक्टर। सबसे पहली बात, आप इनकम के सोर्सेज में जो पैसा जनरेट कर रहे हैं ना, वो आपके पास फिक्स है। वो आपकी सैलरी हो सकती है, बिजनेस से आने वाला पैसा हो सकता है, रेंट हो सकता है, कहीं से भी जहां से भी आपके पास पैसे का इनफ्लो हो रहा है वो आपकी इनकम का पार्ट हो गया। अब हम लोग करते क्या हैं, जो भी इनकम हमारे पास आ रही है उसमें से हम अपने खर्चों को पूरा करते हैं, मतलब स्पेंडिंग करते हैं। और ये स्पेंडिंग भी अलग अलग तरह की हो सकती है, जैसे रेंट है, इलेक्ट्रिसिटी है, इसके अलावा आपके पर्सनल एक्सपेंसेस हैं, फैमिली बेस्ड एक्सपेंसेस हैं, फ्यूचर बेस्ड एक्सपेंसेस हैं। अभी इसके बारे में मैं डिटेल बात करने वाला हूं। अभी मैं बात कर रहा हूं आपका पहला रिसोर्स क्या है, अर्निंग।
इनकम का, चाहे वो जॉब हो या बिजनेस हो। उसके बाद आपका दूसरा जो कॉन्सेप्ट है दैट इज स्पेंडिंग. आप उस पैसे को कहाँ खर्च करते हैं और खर्च करने के बाद अगर पैसा बच जाए तो आप उसको सेव कर लेते हैं। ठीक है, अब सेव करने तक तो बात ठीक है कि बहुत सारे लोग कहते हैं कि ठीक है इनकम आई, खर्च किया, जो बच गया वो सेविंग है। इनमें से बहुत कम ऐसे लोग होते हैं जो सेविंग को सही तरीके से इन्वेस्ट करते हैं, क्योंकि अगर आप पैसे को सही तरीके से इन्वेस्ट नहीं करेंगे ना तो आने वाले समय में पैसे की वैल्यू कम हो जाएगी। क्यों? क्योंकि इन्फ्लेशन लगातार बढ़ रहा है। जैसे जैसे इन्फ्लेशन बढ़ता जाएगा आपके पैसे की वैल्यू कम होती जाएगी। तो सेविंग करने के बाद भी आप आगे नहीं बढ़ेंगे। तो investing बहुत इंपॉर्टेंट है। कौन कौन से ऐसे टूल्स हैं, कौन कौन से ऐसे पैरामीटर्स हैं जिनको फॉलो करते हुए हम राइट investing कर सकते हैं। उसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है जो हमें चाहिए इनकम में से, वो चाहिए हमें प्रोटेक्शन। अब ये प्रोटेक्शन कई तरह की हो सकती है, फैमिली बेस्ड प्रोटेक्शन हो सकती है, हेल्थ बेस्ड प्रोटेक्शन हो सकती है, फ्यूचर बेस्ड प्रोटेक्शन हो सकती है, रिटायरमेंट की प्लानिंग हो सकती है। अगर इन पांचों फैक्टर को ठीक तरीके से समझ लें और सीमित आय के साथ साथ सही तरीके से इस पर काम करें ना, तो हम अपने जीवन को सफल बना सकते हैं और अपने financial goals को अचीव कर सकते हैं। बशर्ते हमें पता हो कि हमारे फाइनेंशियल गोल किस किस तरह के होते हैं और इनकम के साथ साथ उसको कैसे मैनेज करना है। तो अब मैं आपको बताता हूं कि फाइनेंशियल goals किस तरह के होते हैं। ध्यान रखिएगा दोस्तों, आप कितनी भी अधिक आय कमा लें या कितनी भी कम आपकी आय हो, अगर आपने अपने फाइनेंशियल goals को ठीक से डिफाइन नहीं किया तो अधिक आय होने के बाद भी आपके पास पैसे की तंगी हमेशा रहने वाली है। मेरा आपसे रिक्वेस्ट है कि एक बार कमेंट बॉक्स में ये ज़रूर बताएं कि आप क्या अपने financial goals को अचीव कर पा रहे हैं। क्या आपको पता है financial goals के बारे में, या क्या आपको ये भी पता है कि मेरी ज़रूरतें क्या हैं और मुझे क्या-क्या चीज़ चाहिए? इस बात को आप कमेंट बॉक्स में लिखो। तो चलिए बात करते हैं financial goals के बारे में। तो financial goals में दो तरह के गोल हैं। एक नीड बेस्ड गोल, मतलब जिन जिन चीज़ों की आपको ज़रूरत है, आवश्यकता है, जिनके बिना आप रह नहीं सकते। दूसरी वांट बेस्ड गोल, जो जो चीज़ें आपको चाहिए। कहते हैं ना कि हर व्यक्ति के पास जो रिसोर्स है ना, उससे ज़्यादा उसकी चाहत होती है। तो पहले समझ लेते हैं कि नीड बेस्ड गोल्स कौन से होते हैं और वांट बेस्ड कौन से होते हैं। नीड का मतलब है वो चीज़ जिसके बिना आप रह ही नहीं सकते, आपकी सख्त ज़रूरत है। और वो ज़रूरत क्या है? आपका अगर घर अपना है तो, तो ओन्ड हाउस हो गया, नहीं तो रेंट आपको पे करना ही करना है, इलेक्ट्रिसिटी है, फूड है, एजुकेशन है, मेंटेनेंस है, हेल्थ है। ये वो नीड्स हैं जिसके लिए आदमी पैसा कमाता है। और नीड्स के बाद जब पैसा बचता है ना, तो उसकी जो इच्छा शक्ति होती है वो वांट्स पर चली जाती है कि भाई ये तो मेरे पास है, इन सभी चीज़ों को तो मैं कर ही रहा हूँ और कुछ पैसा मेरे पास बच रहा है जिससे मैं अपनी वांट्स को पूरा कर सकता हूँ। तो वांट्स क्या होती हैं, इसको थोड़ा समझ लेते हैं। वांट्स में आ गई आपका मन करता है यार चलो अच्छे पैसे कमाए हैं, सेविंग भी अच्छी हो गई, चलो कहीं घूम आते हैं, कहीं डोमेस्टिक ट्रिप पर या इंटरनेशनल ट्रिप पर चलते हैं। या आपको लगता है कि यार मेरे पास ये मॉडर्न गैजेट्स नहीं है, अच्छा मोबाइल फ़ोन नहीं है, अच्छा टैब नहीं है, अच्छी स्मार्ट वॉच नहीं है या अच्छा कैमरा नहीं है। आजकल तो बहुत सारे इक्विपमेंट्स इस तरह के आते हैं। तो आप क्या करते हैं, ई एम आई पर उसको बाय करने का प्रयास करते हैं, है ना, उसके बारे में भी बात करने वाला हूँ। उसके बाद पार्टीज़, हर व्यक्ति एक सोशल एनिमल है और सोशल एनिमल होने की वजह से वो हमेशा ये चाहता है कि मैं अपने सर्कल में एंजॉय करूँ, और अकेला आदमी जाके पार्टी तो करता नहीं है। कभी किसी ने सुना है मैं अकेला गया था पार्टी करने? नहीं ना, दोस्तों के साथ जाते हैं पार्टी करने। तो आप पार्टीज करने का आपका मन करता है अपनी इच्छाओं को पूरा करने के लिए, आपका एंटरटेनमेंट का मन करता है कि चलो मूवी चलते हैं, कहीं किसी रिजॉर्ट पे चलते हैं, किसी मॉल में चलते हैं, चलो शॉपिंग करते हैं, और उसके साथ साथ व्हीकल बाय करने का आपका मन करता है, वो भी बियॉन्ड बजट, बजट से ऊपर व्हीकल बाय करने का मन करता है। मैं आज आपको एक ऐसा फार्मूला देने वाला हूं, वो फार्मूला आपकी लाइफ को चेंज कर देगा। आप ये डिसाइड कर पाएंगे कि ये जो चीज़ है ना, वो मेरी वांट में आती है या मेरी नीड में आती है, या ये मेरे लिए अफोर्डेबल है या अफोर्डेबल नहीं है। आपने सुना होगा बहुत सारे लोग कहते हैं यार मोबाइल फ़ोन, अरे मोबाइल फ़ोन लेना तो बहुत आसान है, क्या करना है, एक डाउन पेमेंट देनी है कोई छोटे से अमाउंट की और छः ई एम आई में आपको मोबाइल फ़ोन मिल जाएगा। मोबाइल फ़ोन महंगा है या सस्ता, इसकी कोई डेफिनेशन नहीं है। डेफिनेशन तो इस बात की है कि आप उस मोबाइल फ़ोन को, उस गैजेट को, उस इक्विपमेंट को, या उस एंटरटेनमेंट को, या उस ट्रैवलिंग एक्सपेंस जो आप करने वाले हैं उसको लेने के लिए कितना टाइम इन्वेस्ट कर रहे हैं। अब ये टाइम इन्वेस्टमेंट की बात कहां से आ गई? मान लीजिए आपकी सैलरी है पचास हजार रुपये पर मंथ, इसका मतलब एक महीने का समय, मतलब तीस दिन का समय यदि आप लगाते हैं, तीस दिन आठ घंटे रोजाना मेहनत करते हैं तो आप पचास हजार रुपये कमाते हैं। और एक मोबाइल फोन जिसकी कीमत एक लाख पचास हजार रुपये है, उसको खरीदने के लिए आपको अपनी लाइफ के थ्री मंथ का जो वर्किंग टाइम है वो डिवोट करना पड़ेगा, डोनेट करना पड़ेगा कि भाई तीन महीने के पूरे तीन के तीन महीने की मेहनत अगर मैं खर्च करता हूं तो मैं मोबाइल फोन खरीद पाऊंगा। तो इसका मतलब आपको ये देखना है कि इस मोबाइल की जो कीमत है ना, वो आपकी उस समय की कीमत से महंगी है या सस्ती। अगर आपको लगता है तीन महीने का समय खर्च करके एक मोबाइल लेता हूं मेरे लिए सस्ता है, तो आपकी चॉइस है। अगर आपको लगता है कि इतना इतना समय खर्च करके मुझे एक मोबाइल मिल रहा है, तो शायद इससे कम वाले मोबाइल को मैं अफोर्ड कर सकता हूं, मैं दस हज़ार रुपये का मोबाइल ले सकता हूं, क्योंकि पचास हज़ार रुपये मैं तीस दिन में लगाता हूं, कमाता हूं, तो दस हज़ार रुपये का मोबाइल फ़ोन मेरे लिए सस्ता है। दोस्तों, चीज़ें महंगी और सस्ती नहीं होती, उसको खरीदने के लिए आपने अपना कितना समय का त्याग किया है, कितना समय इन्वेस्ट किया है, उससे अनुमान लगता है कि वो चीज़ महंगी या सस्ती। हो सकता है किसी के लिए ये एक मिनट की इनकम हो, किसी के लिए एक मिनट की इनकम में ऐसे दस फोन खरीदे जा सकते हैं, उसके लिए वो महंगी और सस्ती है। तो ये आपको आइडेंटिफाई करना है कि आपकी वांट्स में जो भी चीज़ आ रही है। मैंने एग्जाम्पल मोबाइल का लिया, ट्रैवलिंग, आपको लगता है मैं एक इंटरनेशनल ट्रिप पर जाता हूं और डेढ़ लाख रुपए में मेरी इंटरनेशनल ट्रिप होती है, मतलब उस इंटरनेशनल ट्रिप को एंजॉय करने के लिए आपने अपनी तीन महीने के समय को डिवोट कर दिया। आपको सिर्फ यही कैलकुलेट करना है कि जो भी काम आप करने जा रहे हैं वांट से संबंधित, वो आपकी इनकम का कितना समय खा जाता है, मतलब आपकी कितने वर्किंग आवर्स उसमें लग जाते हैं, उसके आधार पर डिसाइड कीजिए वो चीज़ आपके लिए महंगी है सस्ती। तो ये बात रही नीड्स पर, तो आप कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं कर सकते, लेकिन अगर सही तरीके से पर्सनल फाइनेंसिंग पर आप ध्यान दें तो अपनी नीड्स को भी कंट्रोल कर सकते हैं और वांट्स में डिसाइड कर सकते हैं कि कौन सी वांट्स को मुझे पहले पूरा करना है, किसे बाद में पूरा करना है, किसे लॉन्ग टर्म में पूरा करना है और किसको मेरे को अपनी लाइफ से अवॉइड करना है, या कैसे ऐसे अच्छे रिसोर्स ऑफ इनकम जनरेट करने हैं कि उस वांट को मैं कम समय में हासिल कर सकूं। उसके लिए ज़रूरत है आप जितना भी पैसा कमाते हैं ना, उसमें से पैसा बचाएं, तभी आप अपनी इच्छाओं को पूरा कर पाएंगे। और बचत हम किस किस तरह किस लिए करते हैं? इमरजेंसी के लिए। अचानक मान लीजिए फैमिली में कोई ऐसी मिसहैपनिंग हो जाए, आप हॉस्पिटलाइज हो जाएं या कोई ऐसी दुर्घटना हो जाए जहां पैसे की ज़रूरत हो, इसलिए लोग पैसा बचा के रखते हैं, सेविंग करके रखते हैं। फ्यूचर सेफ्टी के लिए मान लीजिए अचानक लॉकडाउन हो गया, छः महीने के लिए सब कुछ बंद हो गया, आपको सैलरी भी नहीं आ रही, आपका बिजनेस भी नहीं चल रहा, इसीलिए आप सेविंग करते हैं कि अचानक यदि कोई परिस्थिति विपरीत हो जाए तो मैं इमरजेंसी में अपने फ्यूचर को सेव करके रख सकूं। और किस लिए करते हैं कि भाई मान लीजिए कोई भी ऐसी मिसहैपनिंग के अलावा कोई भी ऐसी एक एक्टिविटी आपकी लाइफ में आ जाए जो अचानक आ जाए, पता लगा कि आपकी सिस्टर की बेटी की शादी है, तो आपको पता है कि भांजा भांजी की आपकी शादी है तो वहां आपको बहुत पैसा लगाना पड़ेगा, अपनी भांजी के लिए बहुत सारी चीज़ें अवेलेबल करानी पड़ेगी। कई चीज़ें ज़रूरी नहीं है कि इमरजेंसी केवल दुख की होती है, इमरजेंसी खुशी की भी हो सकती है। आपको पैसा इन्वेस्ट करना पड़ गया, या आपको पता लगा कि आपके ब्रदर लव मैरिज करने जा रहे हैं, उसको अरेंज करने के लिए आपको लाखों रुपए इकट्ठे करने हैं, तो लोग इमरजेंसी के लिए, फ्यूचर सेफ्टी के लिए पैसा हमेशा सेव करते हैं। अब सेव करने के जो इंस्ट्रूमेंट है ना, हर व्यक्ति के बिल्कुल अलग हैं। कुछ लोग कहते हैं एफडी में डाल दो, कुछ लोग कहते हैं बैंक्स में डिपॉजिट करते रहो, कुछ लोग कहते हैं रेकरिंग डिपॉजिट करते रहो, कुछ शेयर्स खरीद लो, बॉन्ड्स खरीद लो, गोल्ड्स खरीद लो, या उस पैसे से प्रॉपर्टी खरीद लो, प्रॉपर्टी को रेंट पर उठा दो। हजारों ऐसे इंस्ट्रूमेंट्स हैं जिनसे आप अपनी सेविंग को बढ़ा सकते हैं, मल्टीप्लाई कर सकते हैं। जैसे आप बैंक डिपॉजिट कर सकते हैं, कैश सेविंग कर सकते हैं, लेकिन ध्यान रखिएगा कैश सेविंग कभी भी आपको बेनिफिट देने वाली नहीं। क्यों? क्योंकि जैसे जैसे समय बीतता जाएगा उस पैसे की कीमत कम होती जाएगी इन्फ्लेशन की वजह से। इसीलिए कैश सेविंग तो कभी नहीं करनी चाहिए। आप बैंक डिपॉजिट करें तो इतना इंटरेस्ट तो मिलता ही है कि जितना इन्फ्लेशन आ रहा है, या एफडी या रेकरिंग डिपॉजिट करें। आप म्यूचुअल फंड के माध्यम से भी अपने पैसे को सेव करके इन्वेस्ट करके बढ़ा सकते हैं, है ना। अगर मैं सेविंग की बात करूं तो इसमें आपको जीरो ग्रोथ मिल रही है। एफडी की बात करूं सात परसेंट से आठ परसेंट नौ परसेंट तक का आपको इंटरेस्ट मिल रहा है और इतना इन्फ्लेशन गैप है। म्यूचुअल फंड की बात करूं तो बारह से पंद्रह परसेंट का रिटर्न मिल रहा है, मतलब इन्फ्लेशन को भी छोड़ दो पाँच सात परसेंट एक्स्ट्रा मिल रहा है। शेयर्स एंड बॉन्ड्स की बात करूं तो कोई लिमिट ही नहीं है, पंद्रह परसेंट, अठारह परसेंट, बीस परसेंट, सौ परसेंट, दो सौ, पाँच सौ, एक हज़ार। अब आपको लगेगा सर ऐसा कोई फार्मूला मिल जाए कि एक शेयर मैं खरीदूं और वो हज़ार परसेंट बढ़ जाए। यस, संभव है। अगर आप ये चाहते हैं ना कि फाइनेंशियल पोजीशन को हाई करने के लिए आप investing सीखना चाहते हैं, तो मैं आप लोगों के लिए एक सीरीज शुरू करने वाला हूं और वो सीरीज है stock market मिलेनियर की। और stock market मिलेनियर में स्मॉल स्केल investing से लेकर लार्ज स्केल investing कैसे करनी है, इंट्राडे ट्रेडिंग, स्विंग ट्रेडिंग और किस तरह से पोजिशनल ट्रेडिंग करनी है, सब कुछ मैं आपको बताने वाला हूं। पर मेरा रिक्वेस्ट है कि कमेंट बॉक्स में लिखकर बताएं कि yes we want to learn about share market. अगर आप लिखेंगे तो इस सीरीज में आपके लिए जल्दी शुरू करने वाला हूं। अब बात करते हैं सेविंग के बारे में। अगर आप ठीक तरीके से सेविंग करते हैं तभी आप लाइफ में आगे ग्रो कर पाएंगे। लेकिन अब हमें ये पता होना जरूरी है कि अगर हमें अपने गोल को अचीव करना है तो जो सेविंग्स हैं वो कहाँ कहाँ यूटिलाइज हो सकती हैं, किस तरह से हमारे financial goals को अचीव करने के लिए सेविंग काम आती है। तो सेविंग हम क्या कर सकते हैं, शॉर्ट टर्म सेविंग भी कर सकते हैं या लॉन्ग टर्म सेविंग भी करते हैं। अब शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म सेविंग का जो पर्पस है वो हर व्यक्ति का डिफरेंट है। शॉर्ट टर्म में क्या आ जाता है, कोई भी सेविंग जो आप एक से तीन साल के लिए कर रहे हैं, मतलब जीरो से शुरू होकर तीन साल तक कोई भी आप सेविंग कर रहे हैं तो उसका एक पर्पस होता है। किसी व्यक्ति को ऐसा लगता है कि यार थोड़े थोड़े पैसा इकट्ठा करके मोबाइल फोन ले लूंगा, आजकल तो ईएमआई सिस्टम भी है, लेकिन ईएमआई का बर्डन आपकी कमाई हुई इनकम पर सबसे बड़ा होता है, क्योंकि वहां पर आप इंटरेस्ट भी पे कर रहे होते हैं और धीरे धीरे आप ऐसी एसेट्स को खरीद लेते हैं जो आने वाले समय में डेप्रिशिएट हो जाएंगी, मतलब इन्वेस्टमेंट तो जाएगी प्लस इंटरेस्ट भी आपका चला जाएगा। तो ये बात ध्यान रखनी है कि एक से तीन साल की सेविंग आप मोबाइल के लिए करते हैं, बाइक के लिए करते हैं, कार के लिए करते हैं, मेडिकल इमरजेंसी के लिए करते हैं, अनएक्सपेक्टेड एक्सपेंसेस के लिए करते हैं। पता लगा यार किसी रिलेटिव की शादी में जाना पड़ गया और वहां जाने के लिए आपने दस बीस हज़ार रुपए के कपड़े ही सिलवा लिए। तो कई बार ऐसा भी देखा गया है कि लोग बेगानी शादी में अब्दुल्ला दीवाना की तरह काम करते हैं, जो उनकी लाइफ में बहुत खतरनाक रोल प्ले करेगा। फाइन। उसके बाद करते हैं long term saving. Long long term saving का मतलब क्या है, तीन साल, पांच साल, दस, पंद्रह, बीस या जब तक आप जीवित रहेंगे तब तक के लिए। और इसके भी कुछ पर्पस होते हैं। क्या है पहला पर्पस क्या है कि अगर आपको अपना घर खरीदना है, मान लो दस साल का आपका प्लान है कि भाई दस साल बाद अब जो मेरी शादी हुई है, मेरे बच्चे हैं वो भी बड़े होंगे, सबको अपना अपना स्पेस चाहिए, तो आप घर खरीदते हैं। या आपके जो बच्चे हैं अभी वो मान लीजिए छोटे हैं, पहली दूसरी पांचवी क्लास तक हैं, जब वो ग्रेजुएशन करेंगे, पोस्ट ग्रेजुएशन करेंगे, प्रोफेशनल कोर्स करेंगे, तो आपको पैसे की ज़रूरत होगी। या जब आप रिटायर हो जाएंगे तो अपनी आजीविका को चलाने के लिए, अपने खर्चों को पूरा करने के लिए आपको रिटायरमेंट की प्लानिंग करनी होगी। तो आपको सबसे पहले ये देखना है कि जो भी इनकम आप कमा रहे हैं उसको आप कैसे सेव करने वाले हैं। लेकिन प्रश्न यही उठता है कि आमदनी अठन्नी और खर्चा रुपया, आ रहे हैं वो पहले ही कम पड़ रहे हैं सर, आप बचत की बात कर रहे हैं। इसीलिए ज़रूरत होती है personal finance की। और अगर आप personal finance को ठीक से समझ जाएंगे तो आमदनी बेशक अठन्नी हो, खर्चा बेशक रुपया हो, पर आप सही तरीके से मैनेज करके उन चीज़ों को भी पूरा कर पाएंगे जिनको आप भविष्य में या वर्तमान में पूरा करना चाहते हैं। तो इसके लिए एक फार्मूला मैं आपको देना चाहता हूं। इनमें से कुछ फार्मूलेज ऑलरेडी आपके पास हैं। आप सबको पता है कि एक फार्मूला होता है कि इनकम जो आ रही है ना वो क्या है, एक्सपेंसेस प्लस सेविंग, इन दोनों का योग जो है, जोड़ है, वो इनकम होती है। मतलब जितना पैसा कमाया उसमें से जो खर्च हो गया और जो बचा लिया वही पूरे इनकम के बराबर है। लेकिन जो सफल लोग हैं ना वो दूसरा फार्मूला अपनाते हैं। वो क्या कहते हैं कि सबसे पहले इनकम में से अगर आप सेविंग निकाल दें पहले ही, तो बाकी बचे हुए पैसे को आपको खर्च करना चाहिए। ये फार्मूला उन लोगों का है जो सही तरीके से पर्सनल फाइनेंसिंग को जानते हैं। वो कहते हैं मैं खर्च ही उतना करूंगा जितनी मेरी जरूरत है, लेकिन उस जरूरत को पूरा करने से पहले अपनी इनकम में से सेविंग निकाल दूंगा।
क्योंकि खर्चों को तो कंट्रोल कर सकते हैं, लेकिन खर्चे के कंट्रोल के हिसाब से इनकम नहीं बढ़ी तो आपकी सेविंग नहीं होगी। तो इसीलिए ज़रूरत है कि इनकम में से सबसे पहले सेविंग निकाल दें। इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता कि आपकी वर्तमान में आय कितनी है। अगर सही तरीके से आप सेविंग करना शुरू कर दें तो उस सेविंग से आप अपने फ्यूचर को भी सिक्योर कर सकते हैं और भविष्य में अपनी सारी की सारी ज़रूरतों को पूरा करने का प्रयास भी कर सकते हैं। एक्सपेंसेस जो होते हैं वो कौन से होते हैं? नीड्स एंड वांट्स के। तो हमें एक फार्मूला अपनाना है। आइए इस बात को एक उदाहरण के रूप में बताता हूं। कोई फर्क नहीं पड़ता कि वर्तमान में आपकी इनकम कितनी है, फर्क इस बात से पड़ता है कि आप प्लानिंग कैसे करते हैं। मान लीजिए आपकी सैलरी बीस हजार रुपये है, मैं एग्जाम्पल के रूप में ले रहा हूं, हो सकता है आपकी सैलरी पचास हो, आपकी एक सैलरी एक लाख हो, दो लाख हो, पांच लाख हो या पंद्रह हजार रुपये हो। बीस हजार रुपये आपकी सैलरी है तो बीस हजार में से सबसे पहले बीस परसेंट मतलब चार हजार रुपये आप अपनी सेविंग के लिए निकाल दें। जैसे आप सेविंग के लिए पैसा निकालेंगे तो उसका भविष्य में करना क्या है वो मैं भी आपको बताने वाला हूं। तो आपके पास बचते हैं लगभग सोलह हजार रुपये और सोलह हजार रुपये का मतलब बीस हजार का फिफ्टी परसेंट, दस हजार रुपये आप अपनी ज़रूरतों को पूरा करने के लिए रखें और बाकी बचे हुए जो छः हज़ार हैं, अगर इसमें आपकी इच्छाएं पूरी होती हैं तो पूरी करें। लोग क्या करते हैं कि सेविंग करते नहीं हैं, इच्छाओं को पूरा करने के लिए छः और चार दस हज़ार रुपये खर्च कर देते हैं और अगले महीने फिर वहीं खड़े होते हैं जहां से शुरुआत पहले दिन से होती है। तो आपको करना क्या है, फिफ्टी थर्टी ट्वेंटी के फार्मूले को अपनाना है। आपको अपनी नीड्स पर फिफ्टी परसेंट, वांट्स पर थर्टी परसेंट और सेविंग पर बीस परसेंट खर्च करना है आपकी टोटल इनकम का। अब आपको करना क्या है, जब आप बीस परसेंट सेविंग करेंगे ना तो बचे हुए एट्टी परसेंट पैसे को यूटिलाइज करना है। अब अगर सही प्लानिंग करें तो जो फिफ्टी परसेंट का खर्चा है नीड्स पर होने वाला, इसको भी मॉनिटर करके कम किया जा सकता है। सही प्लानिंग करें तो जो वांट्स पर आप पैसा खर्च कर रहे हैं इसको भी मॉनिटर करके या भविष्य में इसको ट्रांसफर करके पैसे को बचाया जा सकता है। और धीरे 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 अगर आप सही तरीके से काम करेंगे तो पाँच से दस परसेंट आपकी नीड्स कम होंगी, बीस से पच्चीस परसेंट मतलब तीस का बीस से पच्चीस परसेंट आपकी वांट्स कम होंगी, जिसकी वजह से आपकी सेविंग बढ़ेगी। और सेविंग को सही तरीके से इन्वेस्ट करेंगे तो सेविंग भी ग्रो करेगी। बात करते हैं बीस परसेंट सेविंग की। जो बीस परसेंट सेविंग है ना, उसको आपको इन्वेस्ट करना है और इन्वेस्ट कहां करना है, जहां से आपको मैक्सिमम ग्रोथ मिल सके। इसके लिए जरूरत है आपके पास डिफरेंट डिफरेंट फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स होने चाहिए। फ्रेंड्स कहते हैं ना, अगर सारा जीवन एक ही तरीके से काम करने पर लगा दोगे तो आपको वही हासिल होगा जो एक तरह से हासिल किया जा सकता है। यदि आप अपना जीवन अलग-अलग वर्टिकल्स पर सेविंग के रूप में इन्वेस्ट करते जाएंगे तो आप वो हासिल कर सकते हैं जो सफल लोग हासिल करते हैं। इसीलिए जरूरत है अपनी सेविंग को, मैंने क्या कहा था, सैलरी है आपकी बीस हजार और सेविंग जो आपकी आ गई ट्वेंटी परसेंट मतलब चार हजार रुपये। अब इस चार हजार, आपको लगेगा ना चार हजार की सेविंग से क्या होगा, पर जैसे जैसे पावर ऑफ कंपाउंडिंग काम करेगी वो पैसा बहुत ज़्यादा हो जाएगा। आप चाहें तो एक वीडियो देख सकते हैं जिसमें मैंने पावर ऑफ कंपाउंडिंग के बारे में बताया है कि एक व्यक्ति पाँच लाख कमाता है, एक दो लाख कमाता है और एक पचास हजार कमाता है, लेकिन आने वाले कुछ सालों में पचास हजार रुपये महीना कमाने वाले व्यक्ति पाँच लाख रुपए कमाने वाले व्यक्ति से भी आगे निकल जाता है। इसी को financial planing कहते हैं।
फाइन, तो आपको क्या करना है, आप बॉन्ड्स में इन्वेस्ट कर सकते हैं, आप शेयर्स में इन्वेस्ट कर सकते हैं, आप गोल्ड में इन्वेस्ट कर सकते हैं, आप एसबीजी में इन्वेस्ट कर सकते हैं। अब मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर पहले ये बताओ कि एसबीजी क्या होता है। अगली वीडियो में मैं जरूर बताऊंगा कि आपने जो जवाब दिया है वो ठीक है या नहीं। तो एसबीजी क्या होता है उसको कमेंट बॉक्स में लिखकर बताओ। उसके बाद आप प्रॉपर्टी या रियल एस्टेट में भी इन्वेस्ट कर सकते हैं। financial planing करने के लिए हमें अपनी लाइफ को सिक्योर बनाना भी बहुत ज़रूरी है, इसलिए इंश्योरेंस ये भी बहुत इंपॉर्टेंट सेक्टर है। अपनी इनकम का एक पार्ट जब आप इंश्योरेंस में देते हैं तो आपकी लाइफ सिक्योर होती है। अब इस सिक्योरिटी के बारे में आपको एक बात बता देता हूं। मान लीजिए खुदा ना खास्ता आपके साथ कोई ऐसी मिस हैपनिंग हो जाए, किसी कारणवश कोई एक्सीडेंट हो जाए और आपको छह महीने बेड रेस्ट करना पड़ जाए, या आपके, आपका काम है मार्केटिंग का और पैर की हड्डी टूट जाए तो आप मार्केटिंग कर ही नहीं पाएंगे। तो छह महीने का सर्वाइवल प्लान जो व्यक्ति बना लेगा वो अपनी लाइफ को कुछ हद तक सिक्योर कर लेगा। इसका मतलब क्या है कि आपकी जो भी सैलरी है ना, मैंने क्या कहा था, बीस हजार रुपये आपकी सैलरी है और हम कितना बचा रहे हैं, बीस परसेंट, मतलब चार हजार रुपये। तो छह महीने में आप कितना खर्च कर पाएंगे, मतलब बीस गुना में छह, एक लाख बीस हजार रुपए तो आपके पास ऐसा होना चाहिए जो इमरजेंसी में आप छह महीने आसानी से सर्वाइव कर सकें, जिसमें सेविंग भी इंक्लूड है, है ना। अगर वैसे मैं बोलूं सोलह, तो सोलह गुना में छह जितना भी अमाउंट आता है इतना आपके पास रिजर्व रहना चाहिए। बट ये रिजर्व ऐसी जगह होना चाहिए जो ग्रो भी करता रहे और इंस्टेंट आपको जब भी जरूरत पड़े आप सिंगल क्लिक में उसको विड्रॉ भी कर सकें। तो आपको क्या करना है, आप रियल एस्टेट में इन्वेस्ट करेंगे, इंश्योरेंस में करेंगे, म्यूचुअल फंड में करेंगे या कमोडिटी में करेंगे। अगर आप म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करते हैं तो लॉन्ग टर्म के लिए होना चाहिए, कम्युनिटी में ट्रेड करते हैं तो वो शॉर्ट टर्म के लिए होता है ज़्यादातर, क्योंकि इंट्राडे या इस तरह से होता है ऑप्शनल ट्रेडिंग। शेयर मार्केट में हम इन्वेस्ट करते हैं तो ये भी दो तरह से कर सकते हैं कि छोटा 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 प्रॉफिट बुक करके आप अपनी वांट्स को पूरा कर सकते हैं, या लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्ट करके एक अच्छी अपनी सेविंग तैयार कर सकते हैं। तो बॉन्ड्स में आपको मिलने वाला जो परसेंटेज होता है वो आठ से दस परसेंट हो जाता है। शेयर मार्केट में कोई लिमिटेशन नहीं है, अठारह परसेंट, बीस परसेंट, चौबीस परसेंट, तीस परसेंट, सौ, दो सौ, पाँच सौ कितना भी हो सकता है। गोल्ड का जो रेट है लगभग सेवन टू एट परसेंट ग्रोथ देता है। एसबीजी में दस से ग्यारह परसेंट देता है। मैंने कहा भी था एसबीजी क्या है वो मुझे लिख के बताओ। रियल एस्टेट पे डिपेंड करता है वो रियल एस्टेट आप कहाँ लेने जा रहे हैं और वहाँ पर ग्रोथ पॉसिबिलिटीज़ क्या हैं उस पर डिपेंड करता है। इंश्योरेंस सेफ्टी के लिए होता है और बहुत सारे ऐसे तरीके हैं। मैं आपको हर वो तरीका इस पूरी सीरीज में सिखाने वाला हूं कि कहां कहां इन्वेस्ट करके आप अपने शॉर्ट टर्म गोल और लॉन्ग टर्म गोल्स को अचीव कर सकते हैं। इसके अलावा आपके मन में investing से संबंधित कोई भी प्रश्न है और आप चाहते हैं कि शेयर मार्केट पर पूरी एक सीरीज में लेके आऊं तो मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं। कोई भी इंफॉर्मेटिव वीडियो मिस ना हो उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं डॉक्टर Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।